My YouTube channel. आपको आज लेकर ghanta chakra का Set Practice 9 लेकर आया हूँ। तो चलिए देखते हैं Set Practice 9 हम, जिसका महत्वपूर्ण प्रश्न है। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवार भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? तो आपको राइट आंसर होगा रोहतास, आपको भूस्तरीय रचना वाला नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? नहीं है एक, तो इसका राइट आंसर होगा सी, शिपकिला दर्रा जम्मू कश्मीर, ये आपका सुमेलित नहीं है क्योंकि इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे, द्वीपों के समूह लक्षद्वीप है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रबल उत्पत्ति का द्वीप है। द्वीपों का समूह लक्षद्वीप जो है आपको प्रबल द्वीपों की उत्पत्ति का, इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे, सूची 1 और सूची 2 दिया गया है। सूची 1 में जनजाति है और सूची 2 में निवास स्थान है, इसमें मिलान करना है। तो हम देखेंगे ए में है जौन सौरी, तो जौन सौरी हो जाएगा आपको कहाँ का है, तो मध्य प्रदेश का है। सॉरी, ए में है जौन सारी, तो जौन सारी कहाँ का है, तो इसका राइट आंसर होगा आपको 3 उत्तराखंड का है। फिर ए में है संथाल, तो संथाल कहाँ होगा, 1 झारखंड का है। सी में है भील, तो भील कहाँ का है, तो आपको 2 मध्य प्रदेश का है। डी में है लेप्चा, तो लेप्चा कहाँ का है, तो आपको सिक्किम का 4 होगा। इस प्रकार आप मिलान करेंगे तो इसका राइट आंसर आपको बी होगा। 1 का 3, बी का 1, सी का 2 और डी का 4 होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, अक्टूबर 2024 में जारी वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार करें। आपको ए में है यह रिपोर्ट विश्व बैंक द्वारा जारी किया गया। 2 में है इसके अनुसार विश्व स्तर पर 112 देशों के 6.3 बिलियन लोगों में से 1.1 बिलियन लोग बहुआयामी रूप से अत्यंत गरीब है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आपको केवल 2 आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित नदियों पर विचार कीजिए। ए में है वंशधारा, दो में इंद्रावती, थ्री में प्राणहिता और फोर में पेन्नार। उपयुक्त में से कौन सी गोदावरी की सहायक नदियां हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, वन, टू और फोर। आपको वन, टू और फोर आपको गोदावरी की सहायक नदियां हैं। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे, भारत में चंद्रा और भागा नदियां किस क्षेत्र में बहती हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, लाहौल में बहती है। कौन? चंद्रा और भागा नदियां लाहौल में बहती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुक्ता प्राप्त होती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, दक्षिण पश्चिम मानसून से प्राप्त होती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन और सूची टू में आपको मिलान करना है। सूची वन में मिट्टी है और सूची टू में राज्य है, तो इसमें आपको देखना है। तो ए में है जलोढ़, तो जलोढ़ आपको हो जाएगा कहाँ से है? तो उत्तर प्रदेश से। बी में है काली मिट्टी, तो काली मिट्टी आपका हो जाएगा थ्री महाराष्ट्र से। सी में है लाल मिट्टी, तो लाल मिट्टी होगा आंध्र प्रदेश में। और डी में है मरुस्थलीय मिट्टी, तो वन हो जाएगा राजस्थान में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक का दो, बी का तीन, सी का चार, डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर टेन है, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में वन के प्रकार है और सूची टू में प्रदेश है। इसमें आपको मिलान करना है, इसमें मिलान करना है। तो ए में है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, तो इसका राइट हो जाएगा आपको चार तराई में। दो में है उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, तो इसका हो जाएगा वन अरुणाचल प्रदेश में। सी में अल्पाइन, तो अल्पाइन हो जाएगा आपको थ्री मध्य गंगा मैदान में। डी में है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, तो इसका दो हो जाएगा सह्याद्री। इस प्रकार इसको मिलाएंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा दस का आपको हो जाएगा ए, एक का चार, बी का तीन, सी का वन, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, नागार्जुन सागर कावेरी, ये आपका सुमेलित नहीं, क्योंकि ये कावेरी नदी नहीं कृष्णा नदी होगा।
इसके कारण सही नहीं पूछा है तो इसका राइट आंसर सी होगा। Next question, question number twelve देखेंगे। सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन और सूची टू को मिलान करना है। ए में है पश्चिमी घाट, तो पश्चिमी घाट का हो जाएगा चार कुमारी। बी में है दक्षिण पूर्वी राजस्थान, तो इसका दो हो जाएगा वलतरे। सी में है उत्तर पूर्वी भारत, तो इसका थ्री हो जाएगा झूम। डी में है मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़, तो इसका हो जाएगा वन डहिया डहिया। इस प्रकार आपका राइट आंसर ए होगा। एक का चार, बी का दो, सी का तीन, डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में कोयला क्षेत्र है और सूची टू में अवस्थिति है। ए में है तालचीर, तो तालचीर का हो जाएगा आपको कहाँ है, तो चार हो जाएगा महानदी। बी में है कर्णपुरा, तो कर्णपुरा आपको दामोदर घाटी हो जाएगा अवस्थित है। सी में है सिंगरौली, तो सिंगरौली जो है आपका कहाँ है, तो सोन घाटी में स्थित है। डी में है सिंगरेनी, इसका हो जाएगा गोदावरी नदी घाटी। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एक का चार, बी का वन, सी का दो, डी का तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। चौदह है, अक्टूबर 2024 में किसे रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार 2024 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? कूट की सहायता से उत्तर को चुनिए। ए में है डेविड बेकर, दो में जॉन जम्पर, थ्री में है डेमिस हासबिस। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक, दो और तीन आपका सही उत्तर है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है, तो आपको मिलान करना है। तो ए में है एटना, तो एटना का हो जाएगा आपको चार सिसली, एटना ज्वालामुखी सिसली में है। दो में है विसुवियन ज्वालामुखी, तो इसका राइट आंसर होगा तीन, इटली में है। थ्री में है एरिबस, एरिबस हो जाएगा वन, रॉस द्वीप में। और डी में है कोटोपैक्सी, तो आपको हो जाएगा टू, इक्वाडोर में। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर बी होगा।
एक का चार, बी का तीन, सी का वन, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे। निम्नलिखित युग में से कौन सा एक सही सुमेलित है? एक तरफ भौगोलिक लक्षण है, दूसरी तरफ प्रदेश है। आपको इसमें मिलान करना है। तो मिलान करने पर हम देखेंगे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एटलस पर्वत उत्तर पश्चिम अफ्रीका। ये आपका सही मिलान है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे। क्वेश्चन है, रक्त का थक्का बनने के लिए अनिवार्य प्रोटीन है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, फाइब्रिनोजन है रक्त को थक्का बनाने में अनिवार्य प्रोटीन। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखेंगे। आपको इसमें अट्ठारह है, सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में आपका विश्व का द्वीप है और सूची टू में स्वामित्व वाला देश है। इसमें हमको मिलान करना है। ए में है एलुबिशियन द्वीप, तो इसका हो जाएगा यूएसए में चार होगा। टू में है बी में बियर द्वीप, तो इसका राइट होगा तीन नॉर्वे में। सी में है ग्रीनलैंड, तो इसका दो होगा डेनमार्क। डी में है फ्रेंच जोसेफ लैंड, इसका वन रूस में। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। एक का चार, बी का तीन, सी का दो, डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है, नीचे दिए गए युग्म पर विचार कीजिए। ए में है नदी, इधर है में जाकर मिलती है। ए में मेकांग अंडमान सागर, दो में है थेम्स आयरिश सागर, थ्री में है वोल्गा कैस्पियन सागर, चार में है जैम्बेजी हिंद महासागर। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही सुमेलित है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, केवल तीन और चार आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है क्योंकि? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा।
Next question, question number twenty one है, 8 अक्टूबर 2024 को भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? इसका राइट आंसर होगा आपको option C, John H Hopfield को और जेफरी ई हिटन को किया गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए और बी दोनों होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 देखेंगे, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इस पर गैस अणुओं का पलायन वेग उसके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, सूची 1 और सूची 2 दिया गया है। सूची 1 में रंग है, सूची 2 में संयोजन है। आपको इसमें मिलान करना है। ए में है मैं मैजेटा, तो मैं जेंटा जो है आपको हो जाएगा 2, लाल और नीला। बी में है टील, तो टील का हो जाएगा 3, नीला हरा और सफ़ेद। सी में है मो मोब्र, तो इसका हो जाएगा 4, नीला लाल और सफ़ेद। डी में है सियान, तो इसका 1 हो जाएगा, हरा और नीला हो जाएगा। इस प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1 का 2, बी का 3, सी का 4, डी का 1 होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए तथा आवृत्ति के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ए में एक्सरे, 2 में है दृश्य किरणें, 3 में अवरक्त किरणें, 4 में है रेडियो तरंगे। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर को चयन करना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आपको 4 3 2 1 सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 25 है, जब वैद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ऊष्मा की हानि नहीं होती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्नलिखित में से कौन सा सीमेंट का मुख्य घटक है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चूना पत्थर। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखेंगे। सत्ताईस देखेंगे, शुष्क एच सी एल गैस शुष्क लिटमस पत्र का रंग क्यों नहीं बदलती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, कोई एच टू, कोई H three O plus ion मौजूद नहीं होंगे। लिटमस केवल H three O plus ion की उपस्थिति में रंग बदलता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखेंगे, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियां में थकान अनुभव होने का कारण होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, लैक्टिक एसिड का संचय। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, जलाशयों में यूट्रोफिकेशन होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नाइट्रोजन्स पोषक तत्व एवं आर्थोफॉस्फेट के अधिक के कारण होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस है, मादा एनाफिलिस को मादा क्यूलेक्स से अलग किया जा सकता है क्योंकि यह बैठती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अर्ध स्तर सबटर्म के साथ एक कोण पर बैठती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, निम्नलिखित में से कौन से नाइट्रोजन यौगिकरण पादप है? ए में अल्फा अल्फा, दो में है चौलाई एम रथ, थ्री में है चना चिकपी, फोर में है तिपतिया घास, फाइव में है कुल्फा पर्सलेन और सिक्स में है पालक। नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चुनना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक, तीन और चार होगा। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सूची वन और सूची टू दिया गया है, आपको इसमें मिलान करना है। तो विटामिन के का हो जाएगा चार अल्फा अल्फा, बी में है विटामिन डी, तो विटामिन डी का हुआ कॉड यकृत तेल, सी में विटामिन ई तो इसका हो जाएगा वन गेहूं भ्रूण तेल, और डी में है विटामिन सी तो इसका हो जाएगा दो नींबू। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर होगा आपको डी, एक का चार, बी का तीन, सी का वन, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हिपैरिन प्रोटीन का उत्पाद होता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यकृत में होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर आपका चौंतीस है, सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में मिलान करना है और सूची टू को देखना है। ए में है एड्रीनेलिन, तो एड्रीनेलिन का वन हो जाएगा क्रोध, भय और खतरा होता है। दो में एस्ट्रोजन, तो एस्ट्रोजन होगा थ्री स्त्रियों का हार्मोन है। सी में इंसुलिन, इंसुलिन ग्लूकोज होगा चार। डी में फेरोमोन, ये गंधक से बोध से साथी को आकर्षित करता है, गंध के बोध से साथी को आकर्षित करता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। एक का ए, बी का तीन, सी का चार, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे, पौधे में पानी पहुंचाया जाता है। इसका राइट आंसर का ऑप्शन ए, जाइलम द्वारा पहुंचाया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, सही जोड़ी को बताइए और नीचे दिए कूट को उत्तर चुनिए। ए में है रक्त अल्पता एनीमिया, तो इसका राइट होगा दो, लौह तत्व की कमी। बी में है गला घोटू, थ्री होगा आयोडीन की कमी। सी में है रतौंधी, चार होगा विटामिन ए की कमी। और डी में है बेरी बेरी, इसका राइट होगा वन, विटामिन बी की कमी। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। एक का दो, बी का तीन, सी का चार, डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, भारत में निम्नलिखित में आने वाले सही कर्मानुक्रम क्या है? ए में सोने के सिक्के, दो में आहत मुद्रा और चांदी के सिक्के, थ्री में लोहे का हल, फोर में है नगर संस्कृति। नीचे दिए कूट को सही कर उत्तर को चुनिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक का चार, चार तीन दो एक होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखेंगे, पुराणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ए में विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। दो में वायु पुराण गुप्त वंश की शासन व्यवस्था पर प्रकाश डालता है।
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आपको एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। प्राचीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक में स्तूप की संकल्पना मूलतः बौद्ध संकल्पना है। दो में स्तूप आमतौर पर अवशेषों का निक्षेपागार होता है। थ्री में बौद्ध परंपरा में स्तूप एक संकल्प, अर्पित या स्मारक संरचना होती है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे। निम्नलिखित मगध राजवंशों के काल अनुक्रम व्यवस्थित की व्यवस्थित कीजिए। ए में है नंदवंश, दो में है शुंग वंश, थ्री में मौर्य वंश, फोर में हर्यक वंश। तो इसका राइट होगा ऑप्शन बी, चार एक तीन दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। ए में अशोक की प्रमुख शिलालेख वह स्थान जिस राज्य में है, तो इसका मिलाएंगे। इसका राइट आंसर होगा वन में धौली उड़ीसा में, ये आपका सही सुमेलित है। और उसके बाद आपको उसके बाद आपको दो एरीगुड्डी आंध्र प्रदेश में है। इस प्रकार आपको पूछा है सही सुमेलित है तो केवल दो युग्म सुमेलित है, ए एक और दो। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही काल अनुक्रम है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यूनानी, शक और कुषाण। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, गुप्त काल के दौरान भारत में बलात् सर्विष्टि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, भारतीय शिला वस्तु के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में बादामी की गुफाएं भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट शैलकृत गुफाएं हैं। दो में बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा मूलतः आजीविकों के लिए बनवाई गई थी। थ्री में एलोरा में गुफाएं विभिन्न धर्मों के लिए बनाई गई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको राइट आंसर हो जाएगा आपको सी, केवल तीन आपका सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, तृतीय संगम हुआ था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एर्नाकुलम में हुआ था। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ, क्वेश्चन नंबर छियालीस है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है नरसिंह सल्लु ने संगम वंश का अंत किया और उसे राज सिंहासन छीनकर सुल्लु वंश आरंभ किया। दो में वीर नरसिंह ने अंतिम सुलुव शासक को गद्दी से उतारकर राज सिंहासन छीना। थ्री में वीर नरसिंह के उत्तरवर्ती उसके अनुज कृष्णदेव राय थे। फोर में कृष्णदेव राय के उत्तरवर्ती उनके अर्ध भाई अच्युत देव राय थे। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक दो तीन और चार सभी सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, भारत के किस मध्यकालीन शासक ने इक्ता व्यवस्था आरंभ की थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इल्तुतमिश ने आरंभ की थी। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर आपको अड़तालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अब्दुल रज्जाक तुर्की आपको सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि आपको अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर आया था। नूनिज पुर्तगाली का यात्री और अश्व व्यापारी था, इसने विजयनगर की यात्रा किया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर उनचास हम देखेंगे, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित करने वालों में से एक आलम Khan था। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ए, इब्राहिम लोदी का संबंधी था तथा वह दिल्ली के राज सिंहासन का दावेदार था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास देखेंगे, टोडरमल ने किस क्षेत्र में ख्याति अर्जित की? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, भू राजस्व क्षेत्र में ख्याति अर्जित की। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है, कूट के प्रयोग कर सही उत्तर को चुनना है। सूची वन और सूची टू है, ए में है, आपको मिलान करना है इसमें।
ए में इक्ता है, बी में जागीर है, सी में अमरम है और डी में आपका माकोसा है। इसको मिलान करेंगे तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन आपको हो जाएगा आपको बी, एक का दो, बी का तीन, सी का चार और डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन है, वास्को डी गामा के संबंध में कौन सा कथन सही है? ए में वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे में भारत यात्रा के समय कालीकट का शासक जमोरिन समूरिथी था। दो में प्रथम यात्रा में वास्को डी गामा लगभग एक साल तक भारत में रहा। थ्री में वास्को डी गामा ने पुनः पंद्रह सौ एक में भारत की यात्रा की। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, केवल वन। वास्को डी गामा की चौदह सौ अंठानवे में भारत यात्रा के समय कालीकट का शासक जमोरिन समूरिथी था। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है फैक्ट्री एक्ट अठारह सौ इक्यासी औद्योगिक कामगारों की मजदूरी नियत करने के लिए और कामगारों को मजदूर संघ बनाने देने की दृष्टि से पारित किया गया था। सेकंड में है एन एम लोखंडे ब्रिटिश भारत में मजदूर आंदोलन संगठित करने में अग्रगामी थे। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर चौवन है, मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा भारत में रहते होगी कि इसने शांति प्रिय निर्धन के लिए इसका सहायक बनूं। यह किसने लिखा है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, लॉर्ड कर्जन ने लिखा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचपन देखेंगे, दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रतिपादित अफवाह सिद्धांत की सही परिभाषा नीचे दी गए किस स्थान में आती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत की राष्ट्रीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पाद ब्रिटेन को निर्यात कर दिया जाता था, जिसके लिए भारत को कोई वास्तविक प्रतिफल नहीं मिलता था। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन देखेंगे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन अवधारणा सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मृतप्राय बना दिया। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतावन है, संथाल परगना के क्षेत्र को अति प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, नरीखंड कहा जाता था। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। ए में नील विद्रोह, दो में संथाल विद्रोह, थ्री में दक्कन दंगे और फोर में है सिपाही विद्रोह। निम्न घटनाओं का सही काल अनुक्रम है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आपको दो चार एक तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ देखेंगे। वुड डिस्पैच के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ए में है सहायतक अनुदान व्यवस्था ग्रांट्स इन एड शुरू की गई। दो में विश्वविद्यालय की स्थापना की सिफारिश की गई। थ्री में है शिक्षा के सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की गई। नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चुने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक और दो सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर साठ देखेंगे, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। ए में ब्रह्म समाज एकेश्वरवाद का समर्थन करता था। दो में आर्य समाज ने शिक्षा के विकास में योगदान दिया। थ्री में रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। उत्तर निम्न कूटों के आधार पर दीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन एक, एक दो और तीन सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकसठ देखेंगे, निम्नलिखित को उनके संगठन के आधार पर क्रमवार सजाइए। क्रमवार सजाइए। ए में है बॉम्बे एसोसिएशन, दो में मद्रास महाजन सभा, थ्री में इंडियन एसोसिएशन, फोर में है इंडियन लीग। इसको सजाना है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक चार तीन दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर आपको सिक्सटी टू है, जन गण मन पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन 1919 के अवसर पर गाया गया था। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 1908 में किया गया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है, आप इसमें मिलान करना है।
ए में है हावड़ा षड्यंत्र केस, तो इसका हो जाएगा जतीन्द्र नाथ मुखर्जी। बी में है लाहौर षड्यंत्र केस, तो हो जाएगा राजगुरु। सी में है दिल्ली षड्यंत्र केस, तो वन हो जाएगा मास्टर अमित चंद्र। डी में है अलीपुर षड्यंत्र केस, तो दो हो जाएगा अरविंद घोष। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन सी, एक का तीन, बी का चार, सी का वन और डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, मैडम भीखाजी कामा से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है मैडम कामा ने 1907 में पेरिस में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन का राष्ट्रीय ध्वज फहराया। दो में मैडम कामा दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव रहे। थ्री में मैडम कामा के माता-पिता पारसी थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, केवल दो और तीन। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, दादा भाई नौरोजी के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उन्होंने चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, निम्नलिखित में से किसके कारण सार्वजनिक रोष की लहर उभरी जिसके फलस्वरूप जालियांवाला बाग में ब्रिटिश द्वारा जनसंहार की घटना घटी? इसका राइट आंसर होगा option C, the Rowlatt Act. इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, असहयोग आंदोलन के समय दिए थे। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, मुस्लिम लीग का वार्षिक अधिवेशन जिसमें जिन्ना के दो राष्ट्र के सिद्धांत को मान्यता दी गई थी हुआ था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, लाहौर में हुआ था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर देखेंगे, निम्नलिखित में से किन पार्टियों ने भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में सभी ने आपको भारत छोड़ो आंदोलन का समर्थन नहीं किया था। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखेंगे। लॉर्ड माउंटबेटन वायसराय के रूप में भारत आया। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यथासंभव भारत को संयुक्त रखने की विशेष हिदायत के साथ। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वारेन हेस्टिंग्स प्रथम गवर्नर जनरल थे जिन्होंने भारत में ब्रिटिश ढांचे ब्रिटिश ढांचे पर आधारित एक नियमित पुलिस बल स्थापित किया। दो में रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर द्वारा कलकत्ता में उच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट स्थापित किया गया। थ्री में है भारतीय दंड संहिता वर्ष 1860 में लागू हुई। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दो और तीन आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखेंगे, किसने दुखी, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, किसने दुखी और दुखी आत्मा, दुखी हृदय जैसे छद्म नामों के तहत लिखकर चंपारण के किसानों की दुर्दशा पर प्रकाश डाला? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन ए, पीर मोहम्मद मुनीस ने। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, निम्नलिखित में से बिहार कौन सा जिला सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, पश्चिमी चंपारण। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर आपका पचहत्तर है, भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, महादेव लाल सरफरा ने किया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बिहार में अधिकतम जिलों से लगती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आपका बी और सी, उत्तर प्रदेश और झारखंड से लगती है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखेंगे, बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन क्षेत्र का प्रतिशत है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, 7.84 प्रतिशत है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, सन उन्नीस सौ उनचालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, राहुल संस्कृतायन ने। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, उनासी है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य पूछा है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार की संघीय प्रणाली है। इस प्रकार आपको सत्य ए राइट आंसर ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अस्सी देखेंगे, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन और सूची टू में आपको मिलान करना है। तो ए में है सातवीं अनुसूची, सातवीं अनुसूची थ्री होगा, विधायी शक्तियों का वितरण। बी में है आठवीं अनुसूची तो वन हो जाएगा भाषाएं। सी में है नौवीं अनुसूची तो चार कुछ अधिनियमों का विधिमानीकरण करना। और डी में है दसवीं अनुसूची तो दल परिवर्तन के आधार पर निहारताएं दो होगा। इस प्रकार आपका राइट आंसर सी होगा। एक का तीन, बी का वन, सी का चार, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य के नीति निर्देशक तत्व ए में विधायिका के कृत्यों का निर्बंधन करते हैं, दो में कार्यपालिका की कृत्यों का निर्बंधन करते हैं। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ना तो एक है और ना ही दो है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर बेरासी है, निम्नलिखित में से किस किनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? ए में वित्त आयोग के अध्यक्ष, दो में नीति आयोग के उपाध्यक्ष, सी में है संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री। तो नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चयन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक आपका सही है, वित्त आयोग का अध्यक्ष। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 83 है, निम्नलिखित अधिकारियों पर विचार कीजिए। ए में मंत्रिमंडल सचिव, दो में मुख्य निर्वाचन आयुक्त, थ्री में संघीय मंत्रिमंडल सदस्य, फोर में भारत के मुख्य चुनाव न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश। तो आपको इसमें मिलान करना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चार तीन दो एक होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से क्या कथित है? ए में राष्ट्रपति संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। दो में है संसद संसद राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगा। निम्नलिखित कूट को सही उत्तर को चुने। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक और दो दोनों आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचासी देखेंगे, भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिबंधित है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, न्यायिक समीक्षा से प्रतिबंधित है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियासी देखेंगे। सर्वप्रथम एक संसद विधायक को इस आधार पर सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वह सदन के अनुमति के बिना उसकी साठ लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहे। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राज्यसभा का। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर सतासी है, सारभूत रूप से विधि के समक्ष प्रक्रिया का अभिप्राय क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विधि द्वारा स्थापित पद्धति। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 88 है, निम्न में से संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति मूल अधिकारों को क्रियान्वयन को स्थापित कर सकते हैं? अनुच्छेद 20 एवं 21 के अतिरिक्त। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद तीन सौ उनसठ। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनासी है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, Shri M C Setalvad थे। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, निम्न में से कौन सा उपाय चयनात्मक साख नियंत्रण के संबंध में सही विकल्प नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सरकारी प्रतिभूतियों को बेचना। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 91 है, भारत में वित्तीय क्षेत्र के सुधारों में शामिल है। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त में सभी। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 92 है, आपको स्तंभ और स्तंभ खा का खा दिया हुआ है, आपको इसमें मिलान करना है। तो इसमें हमको देखना है, तो ए में है 1955, तो 1955 का क्या होगा? तीन हो जाएगा, भारतीय औद्योगिक ऋण और विनिवेश निगम हो जाएगा। दो में है उन्नीस सौ चौंसठ, तो हो जाएगा दो, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक हो जाएगा। सी में है उन्नीस सौ बिरासी, तो इसका वन हो जाएगा, भारतीय निर्यात आयात बैंक हो जाएगा। और डी में उन्नीस सौ सतासी, तो औद्योगिक और वित्तीय पुनर्निर्माण बोर्ड हो जाएगा। इस प्रकार इसका राइट आंसर आपको 92 का सी होगा। एक का तीन, बी का दो, सी का वन और डी का चार होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा।
क्वेश्चन नंबर आपका 93 है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली एनपीएस में सम्मिलित हो सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल 21 से 55 तक की आयु के व्यक्ति एनपीएस में सम्मिलित हो सकता है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94 है, वैश्वीकरण में सम्मिलित नहीं है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सार्वजनिक क्षेत्र के इक्विटी का विनिवेश। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी डी होगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे है, विदेशी मुद्रा जिसमें त्वरित प्रवास की प्रवृत्ति होती है कहलाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन ए, गर्म मुद्रा कहलाती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, निम्नलिखित में से कौन भारत में सहकारी कृषि के विचार का समर्थन नहीं था, समर्थक नहीं था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चरण सिंह नहीं थे। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 97 है, किसी उद्योग के विषय में निम्नलिखित कारकों पर विजय विचार कीजिए। ए में पूंजी निवेश, दो में व्यवसाय आवर्त, थ्री में है समर्थ श्रम शक्ति और फोर में है बिजली की खपत। इनमें से कौन सा उद्योग स्वरूप और आकार को निर्धारित करता है? इसका राइट आंसर होगा आपको ए, एक, तीन और चार होगा। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, बजट एक लेख पत्र है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सरकार का राजकोषीय नीति का है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, निम्नलिखित में से क्या क्या गैर योजना व्यय के अंतर्गत आते हैं? ए में है सब्सिडी, दो में है ब्याज भुगतान, थ्री में है रक्षा व्यय और फोर में है पिछली पिछली योजनाओं के निर्माण, आधिकारिक संरचना का अनुसरण व्यय। नीचे दिए गए कूट को सही का उत्तर चुने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक, दो, तीन और चार होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, समुद्र प्रताप से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ए में यह भारतीय तटरक्षक बल का पहला स्वदेशी रूप से विकसित प्रदूषण नियंत्रक पोत है। दो में है उनतीस अगस्त 2024 को इसका जलावत जलावतरण किया गया। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 101 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है 2 जुलाई 2024 को आदित्य एल वन ने लैग्रेंजियन बिंदु वन एल वन के चारों ओर हेलो ऑर्बिट में पहली परिक्रमा पूरी की। दो में है इसे यह परिक्रमा पूरा करने में कुल 178 दिन लगे। थ्री में यह सूर्य का अध्ययन करने वाला पहला भारतीय अंतरिक्ष मिशन है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, 1, 2 और 3 है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है, निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है सागर कवच 2024 एक तटीय सुरक्षा अभ्यास है। दो में इसका आयोजन 1 से 2 अप्रैल 2024 के मध्य अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किया गया। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 1 और 2 दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कथनों पर विचार करें। एक में मार्च 2024 में व्लादिमीर पुतिन पांचवीं बार रूस के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं। दो में रूस के राष्ट्रपति का कार्यकाल 4 वर्ष का होता है। उपरोक्त कथनों में से कौन कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक। एक मार्च 2024 को व्लादिमीर पुतिन पांचवीं बार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 है, मार्च 2024 में किसने देश के नए चुनाव आयुक्त के रूप में कार्यभार संभाला? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 1 और बी, ज्ञानेश कुमार और डॉक्टर सुखबीर सिंह संधू ने कार्यभार संभाला। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 105 है, निम्न कथनों पर विचार करें। ए में 13 मई 2024 को प्रसिद्ध कनाडाई लेखिका एलिस मुनरो को निधन हो गया। दो में है उन्हें वर्ष 2018 में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक आपका सही है। 13 मई 2024 को प्रसिद्ध कनाडाई लेखिका एलिस मुनरो का निधन हो गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106 है, अगस्त 2024 में किसने चिकित्सा से संबंधित पेशेवरों की सुरक्षा हेतु 10 सदस्यीय राष्ट्रीय कार्यबल एएनटीएफ गठित किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, उच्चतम न्यायालय ने। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा।
क्वेश्चन नंबर 110 है, मित्र वन पहल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ए में है, जुलाई 2024 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वृक्षारोपण जन अभियान 2024 के तहत वन मित्र पहल शुरू करने की घोषणा की। दो में वृक्षारोपण जन अभियान 2024 के तहत बिहार और पड़ोसी देश नेपाल की सीमाओं पर वन मित्र की स्थापना की जाएगी। थ्री में इसके लिए 35 वन प्रभागों द्वारा स्थानों का चयन किया गया। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आपका एक और तीन दोनों होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 है, निम्न कथनों पर विचार करें। ए एक में है, मई 2024 में संयुक्त अरब अमीरात यूएई ने अपने नए वीजा कार्यक्रम के तहत ब्लू रेजिडेंसी वीजा की घोषणा की। दो में इस वीजा का उद्देश्य पर्यावरण संबंधी अनुसंधान सक्रियता और प्रौद्योगिकी समाधान में वैश्विक नेताओं को आकर्षित करना है। नेक्स्ट देखेंगे, इस वीजा की अवधि 15 वर्ष है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 109 है, विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ए में है 3 से 15 मई 2024 के मध्य यह शिखर सम्मेलन रॉटरडैम नीदरलैंड में आयोजित हुआ। दो में भारत ने जनवरी 2020 में राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन की शुरू किया। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर आप 110 देखेंगे, जैव उपचार की स्वस्थानीय पद्धति में निम्न में कौन शामिल है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बायोवेटिंग शामिल है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 111 है, पौधे में फ्लोएम मुख्यतः उत्तरदायी है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आहार वाहन के लिए आपको उत्तरदायी है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112 है, निम्नलिखित में से किन बहुलकों का उपयोग बुलेट प्रूफ वस्तुओं को बनाने में किया जाता है? ए में है केवलर, दो में है गिलप्लाटल, थ्री में है लेक्सान। नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर को चुनना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और तीन आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन आपको बी, एसिटिक अम्ल, कच्चे आम, ये आपका सुमेलित नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर नहीं पूछा है तो राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 114 है, रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा स्तर उत्तरदायी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आयन मंडल, आयनोस्फीयर आपको उत्तरदायी है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115 देखेंगे। लाइकेन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर कौन सा कथन सही है? ए में लाइकेन वायु प्रदूषण का संकेतक होता है। दो में लाइकेन के अध्ययन में लाइक्रोलॉजी कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन ए, केवल एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर 116 है, पक्षी वर्ग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए में इसका हृदय तीन वेसिम होता है। दो में है इसमें मूत्राशय का अभाव पाया जाता है। नीचे दिए कूट को सही उत्तर को चुनना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ना तो एक है और ना ही दो है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 117 है, मानव में लाल रक्त कणों आरबीसीएस के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इसका जीवन काल तीन से पाँच दिन का होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक में अनु और दूसरा में ए में है विटामिन बी ट्वेल्व, तो विटामिन बी ट्वेल्व का हो जाएगा दो कोबाल्ट, बी में हीमोग्लोबिन तो इसका हो जाएगा लोहा आयरन, सी में है क्लोरोफिल तो इसका हो जाएगा वन मैग्नीशियम, डी में है चैक्लोपायराइट तो इसका थ्री हो जाएगा तांबा। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर ए होगा, एक का दो, बी का चार, सी का वन, डी का तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 119 देखेंगे, 12 सितंबर 2024 को सार्वजनिक क्षेत्र के किस उपक्रम को सी आई आई जी सी बी राष्ट्रीय ऊर्जा लीडर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120 है, 11 सितंबर 2024 को ब्रिक्स साहित्य फोरम कहाँ आयोजित हुआ? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कजान में आयोजित हुआ। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 121 देखेंगे, 7 से 20 सितंबर 2024 के मध्य किस देश की नौसेना द्वारा बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास काकाडू 2024 का सोलहवां संस्करण आयोजित हुआ? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुआ। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 122 है, 13 सितंबर 2024 को केंद्र सरकार अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर का नाम बदलकर क्या किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, श्री विजयपुरम किया है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 123 है, 6 सितंबर 2024 को कहाँ से अग्नि फोर बैलिस्टिक मिसाइल का सफल प्रक्षेपण किया गया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, चांदीपुर से किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 124 है, 29 अगस्त 2024 को अरिहंत श्रेणी की दूसरी परमाणु पनडुब्बी भारतीय नौसेना में शामिल हुई, इसका क्या नाम है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आईएनएस अरिघात है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 125 देखेंगे, अगस्त 2024 में फतेमेह मोहजेरानी किस देश की पहली महिला सरकारी प्रवक्ता नियुक्त हुई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, ईरान की। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 है, 20 अगस्त 2024 को मंजू मेहता का निधन हो गया, वह थी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सितार वादक थी। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 127 है, अगस्त 2024 में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किसे वर्ष 2023 का प्रतिष्ठित राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, के एस चित्रा को राष्ट्रीय लता मंगेशकर अवार्ड प्रदान किया जाएगा 2023 का। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 128 है, अगस्त 2024 में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किसे जिले में स्थित काकोलत जलप्रपात में पर्यटकीय सुविधाओं का लोकार्पण किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नवादा में किए हैं। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 129 है, फरवरी 2024 में जारी बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार वर्ष 2022-23 में बिहार सरकार के कर राजस्व में सर्वाधिक हिस्सा है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, राज वस्तु एवं सेवा कर। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 130 है, फरवरी 2024 में प्रस्तुत बिहार बजट 2024-25 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2024-25 में राजकोषीय घाटा कितने करोड़ रुपया रहने का अनुमान है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उनतीस हजार उनतीस लाख पंचानवे हजार तैतालीस करोड़ रुपया रहने का अनुमान है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 131 है, आपको इसमें मिलान करना है। तो देखना है इसमें ए में है अनुच्छेद 243 का था, तो इसका राइट होगा थ्री, नगर पालिकाओं का गठन से। बी में है अनुच्छेद 243 के ना, तो इसका हो जाएगा वन, नगर पालिकाओं के स्थान का आरक्षण से। सी में अनुच्छेद 243 का जा, तो इसका हो जाएगा दो, पंचायतों के लेखाओं के सन परीक्षा से। डी में अनुच्छेद 243 के गा, इसका हो जाएगा चार, पंचायतों की संरचना से। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा, एक का तीन, बी का वन, सी का दो, डी का चार होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 132 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत को चुने? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, लोकसभा अध्यक्ष दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आहूत करता है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 133 है, आर्थिक समीक्षा 2023-24 के अनुसार वर्ष 2023 में भारत में कितने विदेशी पर्यटक का आगमन हुआ? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन सी, बानवे लाख। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 134 है, बिहार बजट 2024-25 में उनतीस हजार उनतीस लाख पंचानवे हजार पॉइंट चार दो करोड़ राजकोषीय घाटा रहने का अनुमान है, जो सकल घरेलू राज्य उत्पाद का कितना प्रतिशत है? इसका राइट आंसर होगा option C, two point nine eight प्रतिशत घटा रहने का अनुमान। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा।
क्वेश्चन नंबर 135 है, प्रोजेक्ट अस्मिता से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ए में जुलाई 2024 में इस प्रोजेक्ट की राजभाषा विभाग गृह मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया। दो में इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य अगले पाँच वर्षों में भारतीय भाषाओं में बाईस हजार किताबें विकसित करना है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 136 है, जुलाई 2024 में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री बहन बेटी मई कुई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना शुभारंभ किया गया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, झारखंड में। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 137 है, 13 से 26 मई 2024 के मध्य भारत और किस देश की सेनाओं के बीच अभ्यास शक्ति 2023-24 आयोजित हुआ? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, फ्रांस सेनाओं के बीच आयोजित हुआ। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर 138 है, जून 2024 में जारी विश्व के रहने योग्य शहरों की सूची ग्लोबल लेवी लेवी लिबिट्री सूचकांक 2024 में किस शहर को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वियना को प्राप्त हुआ। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 फरवरी, ये आपका सही सुमेलित नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। दोस्तों आपको 140 से मैथ और रीजनिंग है, आप इसे आंसर बता दिया जाएगा, स्वयं बना लें। साथ ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए देखते हैं 140 क्वेश्चन नंबर, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी 228। क्वेश्चन नंबर 141 है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चंद्रमा अनुपात पृथ्वी। क्वेश्चन नंबर 142 है, इनमें से कौन डेयरी उत्पाद नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए गुड़ आपको डेयरी उत्पाद नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 143 हम देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी दाईं ओर से तीसरा होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 144 देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए डोना। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 145 देखेंगे, इसका राइट ऑप्शन होगा सी एफ। क्वेश्चन नंबर 146 देखेंगे, इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी सिक्स छः। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए दो बार। क्वेश्चन नंबर 148 देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी प्लस और। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास है, इसका राइट आंसर होगा option C C Z T. और क्वेश्चन नंबर 150 होगा, हाल ही में सत्तरवां ग्रीष्मकालीन पैरालंपिक 2024 खेलों का आयोजन कहाँ हुआ? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी पेरिस में हुआ। इस प्रकार आपको घटना चक्र का Set Practice 9 यहीं पर समाप्त होता है। साथ ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ कमेंट भी कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन मिल सके। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।